Hello friend, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और आज जो हम आपके लिए जो वीडियो लेके आए हैं वो है मोबाइल रिपेयरिंग से रिलेटेड। मैंने आपको बताया था कि मैं यूट्यूब चैनल पे, अपने यूट्यूब चैनल पे फ्री में मोबाइल रिपेयरिंग कंप्लीट कोर्स आपको सिखाऊंगा, जिसमें हार्डवेयर भी सिखाऊंगा और सॉफ्टवेयर भी सिखाऊंगा। तो हार्डवेयर का जो है हमारे ये दूसरा लेसन चालू हो रहा है, जिसमें चैप्टर अगर हम बात करें टू की, तो इसमें मैं आपको ये बताऊंगा इस वीडियो में कंप्लीट, जिसमें मोबाइल फ़ोन के अंदर, चाहे वो एंड्रॉयड फ़ोन हो या एप्पल फ़ोन हो या किसी भी टाइप का मोबाइल हो, उसके अंदर जो कंपोनेंट लगे होते हैं उस कंपोनेंट को कैसे आप आइडेंटिफाई करेंगे कि बोर्ड के अंदर कौन कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं और उसका फंक्शन क्या है। तो फंक्शन तो बात की बात है, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि हमारे पास अगर कोई भी एक मोबाइल आता है और मोबाइल में कोई दिक्कत होता है तो उसको अगर खोलते हैं, खोलने के बाद जो है उसमें इस टाइप का आपको देखेगा पीसीबी, जो कि आप देखेंगे जो है वो ये एप्पल का पीसीबी है, यहाँ पे भी देखेंगे ये अलग अलग टाइप के जो है पीसीबी है। तो इस पीसीबी के अंदर वह हजारों कंपोनेंट लगे होते हैं, जो कि आप देखेंगे छोटे छोटे जो है कंपोनेंट इसमें लगे होते हैं। तो इस कंपोनेंट के बारे में हमें पता होना चाहिए अगर मोबाइल रिपेयरिंग हम करना चाहते हैं। तो हमने बताया था कि आप फ्री में जो है ऑनलाइन, मतलब हमारा जो है चैनल पे जो है आप फ्री में भी ये सीख सकते हैं। तो उसके लिए जो है हम चैप्टर वन में बताया था कि क्या क्या हमें मोबाइल रिपेयरिंग रिपेयरिंग करने से बेनिफिट है। तो इसमें मैं बस अब डायरेक्टली टॉपिक पे आते हैं और जानते हैं कि इस फ़ोन के अंदर, मोबाइल फ़ोन के अंदर जो कंपोनेंट लगे होते हैं वो कौन कौन से लगे होते हैं और उसकी आइडेंटिफिकेशन क्या है। जैसे कि अगर आप देखेंगे यहाँ पे मैंने एक लिस्ट बना रखा है, जो कि आप इसको अच्छी तरह से नोट कर सकते हैं आप अपने बुक में या कहीं पे भी नोटबुक में, जिसमें हमने ये लिस्ट में ये बताया है कि वो मोबाइल फ़ोन के अंदर जो है वो कौन कौन से कंपोनेंट लगे होते हैं और वो उसका रियल शेप कैसा होता है। ठीक है, अब मैं यही आपको फ़ोन में जो है एक एक करके बताऊंगा, दिखाऊंगा कि ये जो है वो कहाँ लगा होता है, उसकी कैसे पहचान करेंगे। तो चलिए देखते हैं मोबाइल फ़ोन में, जैसे कि माइक्रोस्कोप में हम आपको यहाँ पे दिखाएंगे, जो कि आप माइक्रोस्कोप में देख सकते हैं कि ये यहाँ पे जो फ़ोन में जो लगे होते हैं कंपोनेंट, कि कौन सा कंपोनेंट का क्या आइडेंटिफिकेशन है, उसको कैसे कंफर्म करेंगे। उसके लिए जैसे माइक्रोस्कोप का मैं यूज कर रहा हूँ और माइक्रोस्कोप में मैं आपको बता रहा हूँ एक एक करके कंपोनेंट कि इसमें कंपोनेंट कौन सा है और कहाँ पे है। जैसे कि resistor, पहला कंपोनेंट जो है resistor, जिसको रेजिस्टेंस भी बोलते हैं, ये कंपोनेंट जो है हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर लगा होता है। वैसे इलेक्ट्रॉनिक का कोई भी सर्किट है उन सब में लगा होता है। तो उस resistor को जो हम कैसे कंफर्म करेंगे मोबाइल के अंदर, तो मोबाइल फ़ोन के अंदर जो है resistor जो होता है वो एसएमडी टाइप का होता है। एसएमडी टाइप का मतलब होता है बिल्कुल चिप, मतलब छोटा आकार का होता है। और उसकी पहचान ये होती है कि बोर्ड के अंदर सिल्वर लाइन और ब्लैक बॉडी होता है। जैसे कि आप देखेंगे हमारे इस फ़ोन के अंदर मैं आपको दिखाऊं कि resistor जो है इसमें कहाँ पे है, तो इसमें आप देखेंगे resistor जो है वो यहाँ पे है। ये capacitor के बाद जो है यहाँ पे आप देखेंगे इसके बगल में ये छोटा वाला जो है ये, ये resistor बिल्कुल बोर्ड में चिपका हुआ होता है, silver line, silver line, black body. और जो आजकल लेटेस्ट बोर्ड में या अगर एप्पल की बोर्ड की बात करें तो उसमें जो resistor आपको जो दिखेगा वो दिखेगा, अ, सिल्वर लाइन और ब्लू बॉडी का भी अगर दिखता है तो वो भी resistor होता है, क्योंकि बोर्ड के अंदर, mobile phone के अंदर, कंप्यूटर, लैपटॉप में या बड़े कोई इलेक्ट्रॉनिक सर्किट जो होता है उसमें तो लेटर लिखा होता है, लेकिन इस mobile phone के अंदर इतने छोटे-छोटे कंपोनेंट होते हैं कि वहाँ पे डिनोटिंग लेटर नहीं लिखा होता है। तो mobile phone के अंदर आपको दो ज़्यादातर नोटिस करना है, सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी और सिल्वर लाइन ब्लू बॉडी। तो ब्लू बॉडी जो है आपको ज़्यादातर एप्पल वाले बोर्ड में मिलेगा, जो कि आप यहाँ पे देखेंगे, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि यहाँ पे जो भी है आपको ये सब दिख रहा है। यहाँ पे ब्लू बॉडी, आ, सिल्वर लाइन जो है आपको ब्लू बॉडी में जो है resistor यहाँ पे दिख रहा है। और इसी के बगल में यहाँ पे देखेंगे ये सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी जो है यहाँ दिख रहा है, यहाँ पे ब्लैक बॉडी जो दिख रहा है, यहाँ पे जो है वो ब्लैक बॉडी दिख रहा है। तो सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी ये भी जो होता है वो भी resistor है, और ये ब्लू बॉडी वाला भी है resistor है। आपके पास जो भी फ़ोन है उस फ़ोन को खोलिए, ख़राब कोई फ़ोन ले लीजिए और उस फ़ोन के अंदर आपको बस यही देखना है, जो भी छोटे आकार का बोर्ड के अंदर चिपका हुआ है silver line black body, silver line blue body, जो भी कंपोनेंट है वो आपका resistor होगा। ये पहला कंपोनेंट जो है आप ऐसे पहचान सकते हैं बोर्ड के अंदर। सेकंड की अगर हम बात करें capacitor, तो capacitor हमारे बोर्ड के अंदर जो है वो 99% जो है mobile phone के अंदर नॉन पोलराइज लगा होता है, जिसको एनपीसी बोलते हैं। और नॉन पोलराइज जो capacitor होता है इसकी जो पहचान है वो होता है silver line brown body, silver line grey body. इस बॉडी में जो है आपको ज़्यादातर जो है वो capacitor देखने को मिलते हैं, जो कि मैं आपको इसी में दिखाऊं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे ये जो कंपोनेंट है ये सिल्वर लाइन जो है brown body, silver line brown body, silver line brown body, silver line brown body, silver line brown body, यही capacitor. और यहाँ पे भी आप देखेंगे छोटे आकार का ये भी capacitor ही है। यहाँ पे भी अगर देखते हैं तो ये भी जो है वो capacitor ही है, सिल्वर लाइन ब्राउन बॉडी या सिल्वर लाइन ग्रे बॉडी के ही capacitor आपको बोर्ड में ज़्यादातर मिलते हैं। कहीं कहीं पे जो है अगर capacitor की बात करें तो पोलराइज capacitor भी होता है, जो कि अगर हम इस बोर्ड के अंदर देखें तो पोलराइज capacitor आपको इस टाइप से दिखेगा, जो कि मैं आपको दिखाता हूं स्क्रीन पे। ये देखिए यहाँ पे ये येलो बॉडी और यहाँ पे ऑरेंज लाइन, ये जो है आपका पोलराइज capacitor है जिसमें प्लस और माइनस होता है।
नॉन पोलराइज में कोई भी प्लस माइनस नहीं होता है। अगर इस पोलराइज को अगर निकाल के लगाते हैं आप तो उस कंडीशन में आपको प्लस और माइनस देख के ही लगाना होगा। अगर उल्टा लगाते हैं तो कंपोनेंट भी खराब होगा, सर्किट भी खराब होगा। इसमें जो लाइन वाला एरिया होता है इस वाले एसएमडी टाइप वाले में, वो क्या होता है, प्लस होता है, और जो इसमें जो है येलो बॉडी है वो माइनस होता है। लेकिन अगर आपने बड़ा वाला capacitor देखा होगा किसी और सर्किट में, उसमें क्या होता है, लाइन वाला जो होता है वो माइनस होता है, बॉडी वाला प्लस होता है। लेकिन एसएमडी टाइप के capacitor जो होता है उसमें लाइन वाला जो होता है वो एरिया जो होता है वो प्लस का होता है और बॉडी वाला जो होता है वो माइनस होता है। ये हमेशा आप ध्यान में रख के चलना है। तो ये capacitor है जो कि यहाँ पर आपने देखा ये पोलराइज, और उसके बगल में ये छोटे छोटे जो लगे हुए ये भी नॉन पोलराइज है जो कि सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी। अगर इस टाइप के capacitor मतलब इस टाइप के बोर्ड में कहीं भी कोई कंपोनेंट दिखता है तो वो जो है वो आपका capacitor है। सेकेंड कंपोनेंट की बात करें तो कॉइल। तो इस बोर्ड के अंदर हम कॉइल की अगर बात करें तो कॉइल जो है बहुत सारे लगे होते हैं, और कॉइल किस टाइप से दिखता है बोर्ड के अंदर वो हम देखते हैं यहाँ पे, जो कि आप देखेंगे बोर्ड के अंदर जो है कॉइल एक तो बड़े आकार में होता है, मतलब बिग साइज में होता है, जो कि आप देखेंगे कि ये कॉइल हमारे पास जो है वो टूटा हुआ है यहाँ पे आप। अब इसको ये बॉडी में जो है अंदर इंटरनली जो है कॉइल क्या होता है, वायर से ही लपेटा होता है। तो इसके अंदर देखें अगर ये जो है टूटा हुआ है उसके अंदर जो है वायर आपको दिख रहा होगा। तो ये इस टाइप इस टाइप का आपको कॉइल है। उसके अलावा जो है और भी दिखाते हैं, देखिए यहाँ पे भी ये कॉइल है जो कि ये आपका ऊपर का जो बॉडी है वो टूट गया है, उसके बगल में जो है ये भी कॉइल है, उसके बाद से ये भी कॉइल है। लेकिन इसके अलावा जो है इस बोर्ड के अंदर जो हमारे कॉइल जो सबसे ज़्यादा मिलते हैं, चाहे वो एप्पल फ़ोन हो या कोई भी फ़ोन हो, मैं एप्पल में ही दिखा लेता हूँ कुछ पहले, उसके बाद से मैं दूसरे बोर्ड में दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें ये वाला जो capacitor कॉइल है यहाँ पे, ये देखिए ये भी जो है सिल्वर लाइन, सिल्वर लाइन और ब्लैक बॉडी होता है। और अभी मैंने आपको बताया सिल्वर लाइन, सिल्वर लाइन जो है ब्लैक बॉडी जो होता है वो resistor होता है। लेकिन यहाँ पे भी मैं कॉइल में बोल रहा हूँ कि silver line, silver line, black body वो कॉइल है। तो ये कैसे कंफर्म हो सकता है कि ये कॉइल है या resistor है? तो कभी भी resistor जो होगा सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी होगा वो हमेशा बोर्ड में चिपका हुआ होगा, बिल्कुल छोटे आकार में होगा। और कॉइल जो होगा अगर सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी है और उठा हुआ है, उठा हुआ है या अगर वो मोटे आकार का है, ठीक है, या साइज में बड़ा है और सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी है, तो 100% वो कॉइल है और उसको चेक करने पे बीप करेगा। दोनों पिनों पे अगर हम टच करते हैं यहाँ पे इस वाले पिन पे भी और इस वाले पिन पे भी मल्टीमीटर से, तो ये क्या करेगा, आपस में बीप करता है। तो इस कंडीशन में आपको वो समझना है कि वो कॉइल है। रही बात जो चिपका हुआ है वो resistor होगा और जो उठा हुआ होता है सिल्वर लाइन ब्लैक बॉडी वो कॉइल होता है। ये आपको माइंड में बैठा के चलना है, क्योंकि कहीं पे भी अगर लेटर नहीं लिखा है तो silver line black body resistor में भी काउंट होगा, कॉइल में भी काउंट होगा। पहचानने का तरीका आपका यही है कि resistor बिल्कुल चिपका होता है और कॉइल जो है वो बोर्ड में उठा हुआ होता है, यही पहचान। इसके अलावा और कोई पहचान नहीं है। दूसरा जो कॉइल मैंने आपको बताया ये कि जो है इसमें बॉडी टाइप का होता है, जो इसके अंदर यहाँ पे जो है आप ये देखेंगे ये सब कॉइल है जिसके अंदर वायर जो है वो बना हुआ है। अगर यहाँ पे देखिए एक कॉइल जो है ब्रेक है जो कि यहाँ पे आपको दिख रहा है ये वाला, तो ये इसके अंदर भी जो है आपको वायर दिख रहा होगा, तो ये भी कॉइल है। इसको चेक करने पे भी आपस में बीप करता है। तो इस टाइप के जो है बोर्ड में कॉइल लगे होते हैं। उसके बाद से अगर हम बात करें आईसी की, तो बोर्ड में आईसी की अगर हम बात करें तो आईसी तो हजारों होता है। अब हर एक बोर्ड में जो है अलग अलग टाइप के आईसी होता है। तो आईसी के बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कौन सा आईसी को क्या बोलते हैं। फिलहाल आईसी की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपको ये भी आईसी है, ये वाला आईसी है, ये छोटे आकार का आईसी है, इसके ये जो है कोडेड आईसी है, इसके अंदर जो आईसी है, ये बॉडी के अंदर जो है इसमें आईसी है। उसके बाद से अगर हम और छोटे की बात करें, देखिए यहाँ पे ये कॉइल के बगल में जो है यहाँ पे आईसी, ये वाला आईसी है, ये वाला आईसी है, ये वाला आईसी है। तो बोर्ड में जो है और इसका अगर लेटर की बात करें तो यू या पी यू लिखा होता है, लेकिन कुछ बोर्ड में लिखा होता है, कुछ बोर्ड में नहीं लिखा होता है। तो आईसी दो टाइप की होती है, एक होता है पिन आईसी जिसमें बाहर से पिन दिखता है, और एक होता है बॉल आईसी। तो हमारे mobile phone के अंदर 90% जो है बॉल आईसी यूज होता है। पहले पुराने जो कीपैड वाले जो फ़ोन होते थे उसमें पिन आईसी होता था जिसमें बाहर से पिन दिखता था, लेकिन अब के जो बोर्ड आ रहे हैं उसमें ऐसा कुछ नहीं है, उसमें आपका बॉल आईसी होता है जो कि बाहर से नहीं, इंटरनली जो है उसका डॉट डॉट टाइप के जो है वो बने होते हैं। तो ये आईसी हो गया। उसके बाद से अगर हम crystal की बात करें तो crystal भी हमारे बोर्ड में mobile phone के अंदर जो है मिनिमम दो तो लगा ही होता है, ठीक है। एक आरटीसी crystal होता है, एक नेटवर्क के लिए होता है, या एक पावर के पास में जो है वो crystal लगा होता है। तो अगर हम crystal की बात करें तो इस फोन में जो है वो crystal है कहाँ पे, तो crystal के बारे में मैं आपको दिखाऊं, इस फोन के अंदर जो है वो crystal, हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, ये वाला जो है वो crystal है यहाँ पे। ये देखिए स्टील बॉडी होता है पूरा, ये कंप्लीट स्टील बॉडी है जो कि आपका टू लेग का भी होता है और फोर लेग का भी होता है। कुछ कुछ बोर्ड में यहाँ पे एक्स या वाई लिखा होता है, जो लेटर है वो मैंने इसमें बता दिया है कि कौन कौन सा लेटर हो सकता है। जो बोर्ड में आप किसी भी इलेक्ट्रॉनिक सर्किट को देखेंगे तो ये लेटर हो सकता है। अगर लेटर नहीं लिखा है तो आपको ऐसे ही देख के कंफर्म करना होगा। ये स्टील बॉडी होता है, ब्लैक बॉडी होता है पूरा, ये ब्लैक बॉडी का भी होगा जो इसमें फोर लेग होगा, इस टाइप से आप कंफर्म कर सकते हैं। उसके अलावा जो है मैं आपको दूसरा crystal इसमें दिखाता हूँ कि दूसरा crystal जो है कभी-कभी जो है स्टील बॉडी के नीचे होता है। यहाँ पर आप देखेंगे ये वाला, ये वाला भी crystal है जो कि ये फोर लेग है इंटरनली। उसके बाद से मैं आपको दूसरे बोर्ड में दिखाता हूँ कि दूसरे बोर्ड में जो है crystal आपको किस टाइप से दिखेगा। तो इसमें जो है यहाँ, यहाँ पे देखें, यहाँ पे ये भी आपका crystal है जो कि ये भी फोर लेग का है। उसके बाद से मैं और आ, हमारे पास दूसरा बोर्ड है, इस बोर्ड में दिखाता हूँ मैं crystal. तो crystal जो है आपको ज़्यादातर स्टील बॉडी का होगा, जैसे आप ये देख सकते हैं फोर लेग का या टू लेग का होता है crystal. इन सब का जितने भी कंपोनेंट है इसकी वर्किंग टेस्टिंग कैसे करते हैं इसका भी मैं जो है आगे सीरीज में लाऊंगा। मैं ये जो वीडियो है ये बेसिकली जो है मैं ये बता रहा हूँ कि बोर्ड के अंदर ये कंपोनेंट को आप पता कैसे करेंगे कि ये कंपोनेंट कौन सा है, तभी आप उसकी टेस्टिंग कर सकते हैं। उसके बाद से हम बात करें इस फ़ोन के अंदर तो diode, diode कहाँ पे होता है और उसको हम कैसे कंफर्म करेंगे। तो diode जो होता है आप मान के चलिए पूरा कंप्लीट ब्लैक होता है, ब्लैक बॉडी होता है, एक लाइन सा होता है साइड में, जो कि उसको देख के आप पता कर सकते हैं कि diode जो है वो कहाँ पे है। मैं आपको इसमें diode दिखाता हूँ। diode, हाँ यहाँ पे देखेंगे ये इस टाइप का आपको diode मिलेगा, या ब्लैक बॉडी है और ये जो इसका जो पिन है वो सिल्वर होता है, जो कि आप देखेंगे सिल्वर पूरा मतलब बॉडी ही ब्लैक होता है ये ये इस टाइप के diode होते हैं। और भी अब मैं बोर्ड में दूसरे बोर्ड में अगर दिखाऊं मैं diode, तो इसमें आप देखेंगे diode का, जैसे ये एप्पल वाला बोर्ड है, इस बोर्ड में भी diode होगा कहीं ना कहीं, पीछे तो आगे नहीं दिख रहा है तो इधर देखते हैं, यहाँ पे देखेंगे जो इसका पीसीबी है, हाँ यहाँ पे ये वाला जो है diode, जिसमें आप देखेंगे कि हल्का से एक और डार्क ब्लैक जो है ना एक लाइन दिख रहा है, ये पूरा जो है बॉडी ये ब्लैक है और ये आपका diode है इस टाइप का। आप यहाँ पे भी देखेंगे ये भी diode है जिसमें एक लाइन सा दिख रहा है। जो लाइन दिखता है ना इसमें, जो भी इसमें लाइन आप देखेंगे वो लाइन जो होता है वो होता है कैथोड, और जो बॉडी होता है वो एनोड होता है। मतलब इसमें दो पिन होता है, वो आगे मैं आपको बताऊंगा कि वो कैसे कंफर्म करेंगे कि एनोड कौन सा है कैथोड कौन सा है। फिलहाल आपके बोर्ड के अंदर जो है ब्लैक बॉडी होगा कंप्लीट, जिसमें आप देखेंगे तो एक हल्का सा लाइन दिखेगा। वो लाइन आपको माइक्रोस्कोप आप यूज करेंगे या मिनी माइक्रोस्कोप यूज करेंगे तभी आपको, या आपका मैग्नीफायर यूज करेंगे तभी आपको लाइन दिखेगा, अदरवाइज लाइन नहीं दिखेगा, जो कि मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। इसमें आप देखेंगे हल्का से एक ब्लैक लाइन है पूरा और इसमें भी एक लाइन है। तो इस टाइप से आप पता कर सकते हैं, कंफर्म कर सकते हैं कि इसमें diode कहाँ पे। मैं आपको इसमें दिखाता हूँ जो कि और साइज में जो है वो बड़ा diode है, diode है यहाँ पे।
ये देखिए, ये बहुत बड़े आकार का जो diode है यहाँ पे, ठीक है, तो ये भी आपका diode है। उसके बाद से अगला हम कंपोनेंट की बात करें तो transistor. Transistor जो है अब mobile phone के अंदर बहुत कम आ रहा है। पहले जो है वो transistor यूज होता था, अब जो है वो ic के अंदर ज़्यादातर जो है वो इनबिल्ड होता है। तो अगर transistor अगर हमें कंफर्म करना है तो कुछ बोर्ड में मिलेगा, कुछ बोर्ड में नहीं मिलेगा। मैं कोशिश करता हूँ आपको कि बोर्ड में दिखाऊं कि transistor इसमें कहाँ पे है। थ्री लेग का होगा, जहाँ पे भी होगा transistor। इस बोर्ड में तो है नहीं, यहाँ पे देखते हैं दूसरे बोर्ड में। हाँ, यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे एक हमें transistor दिखा है। अब ये transistor में कभी कभी कन्फ्यूजन होता है कि ये मॉस्फेट भी हो सकता है, लेकिन ये तभी कन्फ्यूजन जब दूर होगा जब आपको टेस्टिंग आ रहा होगा। ये देखिए, इस टाइप से जो होता है वो transistor होता है। अब मे भी हो सकता है कि ये diode भी हो, मे भी हो सकता है कि ये मॉस्फेट भी हो, लेकिन ये कब कंफर्म होगा जब आपको टेस्टिंग पता हो। 90% जो है आपके mobile phone में इस टाइप का लगा हुआ है तो वो transistor ही होता है। ये transistor मान के चलेंगे, इस टाइप के थ्री लेग वाला जो कंपोनेंट होता है वो transistor होता है। उसके बाद से अगले कंपोनेंट की बात करें तो mobile phone के अंदर जो है वो स्विच। तो स्विच क्या होता है? स्विच जो होता है वो ऑन ऑफ स्विच होता है, जो कि आप इस फ़ोन के अंदर देखेंगे तो यहाँ पे आपको ऑन ऑफ स्विच जो है आपको दिखेगा, जिसे आप ऑन करते हैं ऑफ करते हैं। जैसे कि आप देखेंगे यहाँ पे ये है स्विच जिसमें दो पिन है, यहाँ पे, यहाँ पे, और इस स्विच को, तो इसकी भी टेस्टिंग मैं बताऊंगा कि स्विच को कैसे चेक करते हैं। हाँ, उसके बाद से इसमें भी आप देखेंगे यहाँ पे, ये यहाँ पे ये भी एक तरह का स्विच, ये भी ख़राब हो जाता है तो हमारा बोर्ड ऑन नहीं होता है, या हमारा वॉल्यूम का स्विच ख़राब हो जाता है तो वो काम नहीं करता है। उसके बाद से अगर हम बात करें तो फ्यूज जंपर कनेक्टर, तो फ्यूज जंपर कनेक्टर जो होता है ये कंफर्म नहीं होता है, बोर्ड में हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। कनेक्टर की बात करें तो कनेक्टर जो है आप ये कनेक्टर ही है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं कनेक्टर, ये देखिए ये एक तरह का डिस्प्ले का कनेक्टर है, इस टाइप के चार्जिंग का कनेक्टर होता है, कैमरे का कनेक्टर होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे ये इसको बोलते हैं, ये एक तरह का कनेक्टर है, ठीक है। तो इससे क्या होता है, डिस्प्ले कनेक्ट होता है, कैमरा कनेक्ट होता है, माइक कनेक्ट होता है, स्पीकर कनेक्ट होता है। तो ये अलग अलग टाइप के कनेक्ट होता है, इसमें उसको कनेक्टर बोलते हैं। उसके बाद से जो है इसमें अगर हम कैमरा की बात करें तो कैमरा भी इसी कनेक्टर में, इसी टाइप के कनेक्टर में लगा होता है। तो यही कोई मतलब पाँच से छः कंपोनेंट मोस्टली जो है वो बोर्ड के अंदर लगे होते हैं। Resistor, capacitor, diode, coil, IC, फ्यूज हो गया, उसके बाद से transistor हो गया, उसके बाद से आपका crystal हो गया। ये इतने कंपोनेंट हमारे बोर्ड में ज़्यादातर लगे होते हैं और ये कंपोनेंट आप जो है कोई भी बोर्ड लेके उसमें पहचान सकते हैं और उसको कंफर्म कर सकते हैं कि ये कंपोनेंट कौन सा है। और अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इन सब कंपोनेंट का वर्किंग क्या है, कैसे हम चेक करेंगे बोर्ड के अंदर, बोर्ड से बाहर कैसे चेक करेंगे, इन कंपोनेंट की वैल्यू कैसे निकालेंगे, जैसे resistor हो गया, capacitor हो गया, diode हो गया। अब एक एक बोर्ड के अंदर जो भी कंपोनेंट लगे होते हैं इसके बारे में हम जानेंगे कि ये कैसे फंक्शन करता है, कैसे काम करता है और इससे रिलेटेड क्या-क्या इशू आता है। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने वीडियो को मेरे, अ, मतलब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि हमारा जो है, अ, जो Multitech Institute है यहाँ पे online और ऑफलाइन दोनों क्लासेस चलता है। आप online भी कर सकते हैं और ऑफलाइन भी कर सकते हैं। जो नंबर डिस्प्ले पर दिखाई दे रहा है वहाँ पे जो है कॉल करके जो डिटेल है वो आप ले सकते हैं।